लोकसभा में मंगलवार को नेता प्रतिपक्ष की हलवा वाली स्पीच को लेकर भाजपा नेता Anurag Thakur कांग्रेस पर आरोप पर आरोप लगाए जा रहे थे। इतने में Anurag Thakur ने सदन में कह दिया, जिसकी जाति का पता नहीं वह गणना की बात करते हैं। Anurag Thakur के इतने बोलते ही सदन में जबरदस्त बहस छिड़ गई। राहुल गांधी अपनी सीट से खड़े हुए और कहने लगे, मेरी जितनी चाहे उतनी इंसल्ट कर दीजिए, लेकिन जाति जनगणना को हम सदन में पास करा कर रहेंगे। इसके बाद Anurag Thakur फिर बोलने लगे कि मुझे लगता था कि हर भाषण से पहले इनको पर्ची आती होगी, लेकिन हर बार सदन में बीच में बोलने के लिए पर्ची आती है। Anurag Thakur ने तंज कसते हुए कहा, उधार की बुद्धि से राजनीति नहीं चलती। राहुल गांधी ने कहा कि Anurag Thakur ने मुझे गाली दी है, मगर मैं उनसे माफी नहीं चाहता। मैं यहाँ लड़ाई लड़ रहा हूं, मुझे जितनी गाली देना है दे लीजिए। इतने में Akhilesh Yadav अपनी सीट से खड़े हो जाते हैं और कहते हैं कि पूरी महाभारत की बातें यहाँ हो गई, Anurag Thakur तो मंत्री भी रह चुके हैं। Akhilesh Yadav ने भड़कते हुए कहा, Anurag Thakur ने जाति कैसे पूछ ली, आप जाति कैसे पूछ सकते हैं? Anurag Thakur ने इसका जवाब देते हुए कहा कि लहजे में बदजुबानी और चेहरे पर नकाब लिए फिरते हैं, वह जिनके खुद के वही खाते बिगड़े हैं वह हमारे हिसाब लिए फिरते हैं। तो सीधे तौर पर देखा जा रहा है कि जाति को लेकर जो सवाल पूछा गया उसके बाद इस पर बहुत ज्यादा अब मुद्दा उठता नजर आ रहा है और यह कहा गया कि Anurag Thakur कौन होते हैं किसी की जाति पूछने वाले, क्या जाति से तय किया जाएगा कौन बोलेगा कौन नहीं बोलेगा। हालांकि इस सब के बीच में कांग्रेस पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी का भी बयान सामने आया, जिसमें उन्होंने कहा कि आज मोदी सरकार कांग्रेस से डरी हुई है, आज मोदी सरकार विपक्ष से डरी हुई है, इसीलिए वो विपक्षी पार्टियों पर एक बार फिर अंकुश कसना चाहती है, लेकिन ऐसा होने वाला नहीं है। अब देखना होगा क्या ये कहा गया है कि Anurag Thakur को माफी मांगना पड़ेगा क्योंकि उन्होंने जाति पर सवाल खड़ा किया है, तो क्या Anurag Thakur सदन में माफी मांगेंगे या इस पर हल्ला जारी रहेगा।